Hey guys, welcome back to my channel once again. और आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही ख़ास, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप फोर इजी स्टेप्स में अपना Facial कर सकते हो। ये video teenagers, school going girls के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। और आज की वीडियो में जितने भी आइटम्स मैंने यूज़ किए हैं वो आपके किचन में इजीली अवेलेबल भी होंगे। तो जल्दी से शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट करने वाली हूँ टोमेटो से, और ये हमारा पहला स्टेप है। आप टोमेटो को बीच से कट कर लीजिए और अगर आप चाहें तो उसमें मार्क भी कर सकते हैं। Then हम उसे अच्छे से स्क्वीज़ करके अपने पूरे फेस पे लगाएंगे सो that एक एक पोर्शन पे अच्छे से टोमेटो का जूस लग सके। आप अच्छे से टोमेटो की स्लाइस से पूरे फेस पे मसाज कर लीजिए।
अब मैं लेने वाली हूँ राइस पाउडर और उसको अच्छे से टोमेटो के ऊपर डाल दूँगी।
अगर आपके पास राइस पाउडर नहीं है तो आपके घर में अगर राइस अवेलेबल होंगे तो आप उसको भी पीस के राइस पाउडर बना सकते हो। Then मैं अगेन अपने पूरे फेस पे अच्छे से मसाज करूँगी। जो पोर्शन मेरे ज़्यादा डार्क हैं उसको अच्छे से मैं मसाज करूँगी।
सो, ये पूरा का पूरा प्रोसेस बेसिकली एक क्लींजिंग प्रोसेस है और इस प्रोसेस में हम अपने फेस को अच्छे से क्लींस कर रहे हैं, क्योंकि उसके बाद हमें स्क्रबिंग एंड फेस पैक वगैरह भी यूज़ करना है।
अब मैं अपना फेस अच्छे से वॉश कर लूँगी हल्के से गुनगुने पानी से, क्योंकि अब मुझे अप्लाई करना है सेकंड फेस पैक। अब मैं नेक्स्ट फेस पैक बनाने के लिए यूज़ करूँगी टोमेटो। टोमेटो सबको पता है कि हमारी skin के लिए काफ़ी अच्छा होता है, डी टैनिंग के लिए काफ़ी अच्छा होता है। Then मैं इसमें डालूँगी थोड़े से ओट्स। अब आप लोग सोचेंगे कि ओट्स भी अब फेस पे लगाएंगे क्या हम लोग, पर ओट्स भी हमारे फेस के लिए काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि ओट्स में विटामिन बी वन होता है, हाई जिंक कंटेंट होता है। एंड इन सब चीज़ों से अगर आपकी skin पे कोई मार्क्स वगैरह हैं वो लाइटन होंगे, आपके फेस का कलरेशन भी ये करेक्ट करेगा, skin ब्राइटनिंग में हेल्प करेगा। Then मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी coffee. Coffee full of antioxidant होता है, एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है।
तो कॉफ़ी भी हमारे फेस के लिए काफ़ी यूज़फुल रहने वाली है। इन तीनों चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको अप्लाई करूँगी अपने फेस पे। फेस के जिस जिस पोर्शन में मेरे थोड़ा डार्क एरिया है या फिर जहाँ मुझे टैनिंग की ज़्यादा दिक्कत रहती है फेस पे, उस पोर्शन पे मैं अच्छे से इस फेस पैक को लगाऊंगी। एंड जब मैं पूरे फेस को अच्छे से कवर कर लूँगी इस फेस पैक से, then मैं अपने फेस की अच्छे से मसाज करूँगी।
ये फेस पैक आप सिर्फ फेस पे ही नहीं बल्कि अगर आपके हाथ में भी टैनिंग वगैरह है या फिर मार्क्स वगैरह हैं तो आप हैंड पे भी यूज़ कर सकते हो। और अगर इस प्रोसेस को आप वीक में दो बार भी कर रहे हो तो मोर देन इनफ रहता है, क्योंकि आपकी skin की डेड सेल रिमूव करेगा और काफ़ी सारी चीज़ों में हेल्प करेगा। तो आप इस फेस पैक को ट्राई ज़रूर कर सकते हो।
ये पूरा का पूरा प्रोसेस एक स्क्रबिंग का प्रोसेस है और ये जो मैंने फेस पैक बनाया है बेसिकली स्क्रब के लिए, ये बहुत ही मतलब बहुत सॉफ्ट सा है। ऐसा नहीं है कि इसमें कुछ आपको पार्टिकल्स मिल रहे हो या बहुत हार्ड ये फेस पैक बनाओ, और बहुत ईज़िली आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये फेस स्क्रबिंग हो रही है बेसिकली आपके फेस की। इससे आपके फेस का डर्ट, आपके फेस की टैनिंग, इन सब चीज़ों में हेल्प मिलेगी। और आपके पास अगर शुगर है, वाइट शुगर और या फिर ब्राउन शुगर है, तो आप वो भी डाल सकते हो इंस्टेड ऑफ कॉफ़ी। आप कॉफ़ी को वाइट शुगर या ब्राउन शुगर से भी रिप्लेस कर सकते हो, वो भी काफ़ी हेल्प करेगा आपको। इस प्रोसेस के बाद मैंने अपने फेस को दोबारा से वॉश कर लिया है और अच्छे से टैप टैप करके फेस को क्लीन भी कर लिया है। अब मैं यहाँ पर करने वाली हूँ स्टीमिंग का प्रोसेस। अगर आपके पास स्टीमर है तो आप स्टीमर से भी कर सकते हो, बट अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप देसी जुगाड़ यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे हैंकी को गर्म पानी में अच्छे से डुबोकर उसका पानी ड्रेन आउट करके देन अपने फेस पे लगाया है। वो भी एक स्टीमर का काम करेगा, या फिर आप किसी भी बाउल में पानी गर्म करके उससे भी स्टीम ले सकते हो। तो जो प्रोसेस आपको इजी लगे उस प्रोसेस से आप स्टीम ले सकते हो। आपको ये प्रोसेस अप्रॉक्स फाइव मिनट के लिए करना है। इस प्रोसेस के बाद आप अपने हैंड से अपने ब्लैकेट्स वगैरह ईज़िली रिमूव कर पाएंगे। अब हम मूव कर लेते हैं अपने नेक्स्ट फेस पैक की तरफ। इसमें भी मैं यूज़ करने वाली हूँ टोमेटो एंड देन इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा बेसन।
बेसन सबको ही पता होगा कि बेसन हमारे फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। ये रिड्यूस करता है रिंकल्स आपके फेस के। आप इवन बेसन को डेली भी यूज़ करोगे तो भी उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। ये एक नेचुरल प्रोडक्ट है जो आपकी skin को मॉइस्चराइज़ करेगा, हाइड्रेट करेगा। तो बेसन बहुत यूज़फुल है आपकी skin के लिए। नाउ मैंने इस पूरे फेस पैक को अच्छे से मिक्स कर लिया है और अपने फेस पे एक एक पोर्शन पे अच्छे से अप्लाई करूँगी। और बहुत ही सॉफ्ट सा ये पेस्ट बना है। मैं इसको अपनी अंडर आई भी अच्छे से लगाऊंगी इस फेस पैक को अपने पूरे फेस पे अच्छे से लगाने के बाद आपको सिंपली लाइट हैंडेड मसाज करनी है। बहुत हल्के हल्के राउंड मोशन और बहुत अच्छे से आपको अपने पूरे फेस की मसाज करने के बाद इसको हार्डली फाइव मिनट के लिए आपको इसको एज इट इज़ छोड़ना है। अगर आप वीक में इस प्रोसेस को दो बार भी रिपीट करोगे तो थोड़े दिनों में आपको अपने फेस पे खुद ही काफ़ी डिफरेंस नोटिस होने लगेगा। और ये चीज़ें बहुत छोटी छोटी सी हैं, ऐसा भी नहीं है कि इसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको कोई करना है, क्योंकि जितना भी सामान मैंने इस वीडियो में यूज़ किया है वो सब आपके घर में अवेलेबल होगा। ईज़िली हमारे किचन में हर एक सामान मिल जाता है और बस ये है कि आलस ना करके हमें थोड़ा सा अपने फेस पे ध्यान देना चाहिए। इस प्रोसेस के बाद अगेन मैं अपना फेस अच्छे से वॉश कर लूँगी। देन जो बचा हुआ पेस्ट था जिसमें मैंने टोमेटो बेसन ऐड किया था, अब मैं उसमें कॉफ़ी मिक्स करने वाली हूँ। पिंच ऑफ कॉफ़ी आपको इसमें मिक्स करना है और थोड़ी सी हल्दी भी मैं इसमें मिक्स करूँगी। आप सबको पता होगा कि हल्दी भी एक एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी कंपोनेंट है। तो हल्दी अगर आप अपने फेस पे यूज़ करते हो तो आपके फेस पे ग्लो आएगा, काफ़ी मतलब शाइनिंग आएगी आपके फेस पे। अगर आप एलर्जिक हैं तो आप हल्दी यूज़ करना अवॉइड कर सकते हैं। नाउ ये जो फेस पैक रेडी हुआ है इसको अगेन मैं अपने फेस पे अप्लाई करूँगी और अच्छे से एक एक पोर्शन में इसको मैं अप्लाई कर सकती हूँ। ये जितने भी मैंने आपको इस वीडियो में फेस पैक दिखाए हैं ये सब आप not only on your face बल्कि आप अपने हैंड्स पे, अपने लेग्स पे, जिस एरिया में आपको टैनिंग होती है अंडर आर्म्स में, वहाँ पे भी यूज़ कर सकते हो, तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी टैनिंग रिमूव करने में। और ये फेस पैक वगैरह बहुत इजीली बन जाते हैं घर में, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल भी नहीं है। इस फेस पैक को आपको हार्डली टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए रखना है एंड कोशिश कीजिएगा कि ये वाला फेस पैक आप बहुत पतली लेयर लगाएं सो दैट ईज़िली ड्राई हो जाए, क्योंकि अगर आप थिक लेयर लगाएंगे तो ड्राई होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और जितनी पतली लेयर लगेगी उतनी जल्दी आपका फेस ड्राई हो जाएगा एंड रिमूव करने में भी मतलब काफ़ी इजी रहेगा आपको। ऐसा नहीं है कि आ, मतलब बहुत मेहनत करनी पड़ रही हो आपको उतारने में। इस फेस पैक को रखने के बाद ना आपको अगेन अपना फेस अच्छे से वॉश कर लेना है एंड इस पूरे प्रोसेस के बाद आप खुद बहुत ज़्यादा डिफरेंस महसूस कर पाएंगे।
लास्ट स्टेप ये है कि आपको अब अपना फेस मॉइस्चराइज़ भी करना है। उसके लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लोटस का मॉइस्चराइज़र। आप जो भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हो जो आपकी skin को सूट करता है, आप वो मॉइस्चराइज़र अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। और मैंने अच्छे से मॉइस्चराइज़र अप्लाई करके अपनी skin को हाइड्रेट करके बहुत लाइट हैंड से हल्की हल्की मसाज करी है और बहुत अच्छे से अप्लाई किया है। ये फोर स्टेप का प्रोसेस करने के बाद आप अपने फेस पे खुद डिफरेंस महसूस कर पाएंगे। एंड अगर आप वीक में दो बार भी करते हो तो ये मोर देन इनफ रहने वाला है। काफ़ी अच्छे आपको इसके रिजल्ट्स मिलने वाले हैं एंड आपकी skin भी हाइड्रेटेड रहेगी, मॉइस्चराइज्ड रहेगी एंड काफ़ी हेल्दी भी रहेगी। So I hope you like the video. Thanks for watching.